सूरे जो परत्यक्ष देव हैं और उनको नित्ते दिन जल अर्पित किया जाता है उनकी पूजा की जाती है लेकिन सूरे को अगर हम जल देते समें कुछ पिसेश वस्तू अर्पित करें तो हमारी मनुकामना अतिसिग्रपूरी होती है लेकिन सूरे देव को जल अर्पित करने का विसेश बिधान भी है धार्मी दृष्टी से तो हम सूरे को जल देते ही हैं लेकिन इसके फायदे भी बहुत होते हैं और आज हम आपके साथ बहुत सारी बाते करेंगे देखिये सूरे जो पिता का कारख है आत्मा का कारख है मान-समान और सुख सम्रिधी देने वाला ग्रह है और अगर सूरी को जलाब सही तरीके से दे तो कुंडली के सारे दोस ही समाप्थ हो जाते हैं सूरी का दिन है रवीबार और रवीबार के दिन अगर विशेश वस्तु का दान करें तो आपके जीवन के कस्ट कम होते हैं सूरी देव की जो लोग पूजा करते हैं उनके जीवन में सत्रू विरोधी उन्हें ज़ादा परेसान नहीं कर पाते क्योंकि वो सत्रूं पर विजय प्राप्ट कर लेते हैं और सूरी देव की पूजा से भाग में राजियोग भी बनता है तो अगर आप सूरी देव को जल अरपित करते हैं तो कुछ बातों का ध्यान डखना चाहिए एक बात उसके पहले जान लें कि सूरी देव को जल अरपित करने के समय हमेशा तामबे के ही बरतन का यूच करें क्योंकि तामबे के पात्र से अगर आप जल देते हैं तामबा जो सूरी का कारक वस्तू है तो इसके फल आपको कई गुनाधिक मिलते हैं भूल कर भी श्टील के लोटे से कांच के बरतन से प्लास्टिक से आप सूरी को जलना दे वैसे तो आपके पास नहीं है कुछ श्टील ह तो आप दे सकते हैं लेकिन कोशिस करें कि तामबा का छोटा ही लोटा हो पर तौम्बे के बरतन से दे सूरी को जब आप जल अरपित कीजिएगा तो उसके विसेश प्रियोग होते हैं विसेश तरीके होते हैं सबसे पहले तो सुर्योदे से पहले आप अस्नान बगेरा कर इसके बाद जो जब सूरी उदय हो रहे हों कम से कम सुबह आट बजे के पहले जल दे दे तो अच्छा है अब एक बरतन में जल ले जल में थोड़ी सी मिसरी डाले सूरी को मीठा जल चड़ाने से कुंडली के असुब मंगल का दोस्वाप्त हो जाता है और सूरी को जब कि समस्या है पारिवारी जीवन की समस्या है दूर हो जाती है अगर आप चाहते हैं कि जीवन में खूब धन मान सम्मान यस बढ़ता रहे तो रभी बार के दिन एक बरगत के पत्ता ले ले उस पर हल्दी से स्वस्तिक बनाए और इसको धूब दीब दिखाकर अपने घर में सुरक्षित रख ले तो आपके जीवन में धनकी कमी नहीं होती हर एक मेहने में आप इसको चेंज करें पुराने वाला कहीं मिट्टी में दमा दे और फ्रेस फिर से बना ले रभी बार के दिन भूल कर भी सरसों का तेल और अदरक का सेवन ना करे वरना जीवन में मान सम्मा यस प्राप्ति में बाधाएं आएंगी और सरकारी नौकरी बेगारे प्राप्त करना चाहते हैं तो अधक और सरसों का तेल का सेवन मत कीजे रभी वार के दिन आप उसके जगर कोई भी तेल खा सकते हैं और इसके साथ ही नौन बेज अगर खाना हो तो दूसरे पहर में खा चाहिए रात के समय आप खा सकते हैं आपके मानने पर है लेकिन अगर आप चाहते हैं कि सूरे मजबूत रहे तो यह चोटे से परियोग आपको करना चाहिए तो अब जानते हैं कि सूरी को आप जैसे हमने कहा श्टील चांदी सीसा प्लास्टिक के बरतन से जल नहीं देना चाहिए जहां तक संभव हो जब आप जल देंगे तो पहले बरतन में आपको जल लेना है तामवेब के बरतन में दोनों हाथों से लोटे को पकड़ें अब जल स अगर चीटे पैरों तकाते हैं तो कोई दिकत नहीं है लेकिन डिरेक्ट नहीं आना चाहिए सूरी की किरने ब्यक्ति के सरीर पर पड़ती है सूरी के साथ नोगरह भी मजबूत होते हैं जब आप जल अरपित करेंगे तो उसमें गुड़ और चाबल डाल दें ऐसा करने से आपके जीवन के कस्ट कम होते हैं जब आप सूरी को जल अरपित करते हैं तो बहुत तरीके से चीजें अरपित करके दिये जाते हैं ताकि आपके गरहों की बाधान समाथ हो जाएं अगर पित्री दोस हो जीवन में आपको लगे कि हर कदम पर बाधाएं हैं कोई भी काम में सफलता नहीं मिल पा रही घर में सुमंगल कारें नहीं हो पा रहे तब सुरी को जल देते समय लोटे में एक चुटकी काला तिल डाल कर अरपीत करें तो आपके जीवन की समस्त बाधा समाप्त हो जाएगी और आपका सनी सुब फल देने लगेगा अब दूसरे तरफ देखिए जब आप जमीन पर जलधारा गिडाएंगे तो जल में समाहित सुरे उर्जा धरती में चली जाएगी और सुरे अर्द का संपुर्ण लाव आपको नहीं मिलेगा इसलिए अर्द द करते अनुकंपे माम भक्तिया ग्रिहनार्थ दिवाकरह इस मंतर का जब करके सुरे को जल अर्पित करें इसके बाद सीधे हाथ की अंजुरी में जल लेकर अपने चारों और छिड़के फिर जहां पर आप खड़े हैं वहीं पर तीन बार घूम कर प्रक्यमा करें घूमेंग तो मिलता है सुरी को रो अगर आपका पैसा किसी ने ले लिया है कहीं फस गया है कोई वापस नहीं कर पा रहा या फिर आपका पैसा कहीं ब्लॉक है आप चाहते हैं कि आपका पैसा आपको मिल जाए तब जब भगवान सुरी को जल अर्पित करें तो रभी बार के दिन से चुटकी लाल मिर्च के बीज डाल कर अर्पित करें भगवान से प्राथना करें सिग्रधन प्राप्ति के लिए अगर मंगल कम जोर हो तो जल में सककर या फिर गुर डाल कर अर्पित करें तो आपका मंगल बेहतर होता है जीवन में कस्ट कम होते हैं सत्रू बिरोधी जादा परिसान करें आपको लगे कि सत्रू बहुत जादा परिसान कर रहे हैं तब जल में लाल गुड़हल के पुस्प डाल कर सूरी को अरपित करें तो सत्रू बिरोधी सांथ हो जाते हैं अगर बैबाहिक जीवन में समस्या है या फिर आपका बिवार नहीं हो पा रहा है तब जल सूरी को जल में एक चुटकी हल्दी डाल कर अरपित करें जो बिद्यारती हैं पढ़ाई पे फोकस करने के लिए पढ़ाई में अच्छा करने के लिए जब सूरी को जल अरपित करें तो उसमें स्याही डाल कर अरपित करें जादा नहीं दोबुन डाल कर अरपित करें तो प लाल चंदन या रोली डाल कर अर्पीद करें तो फिर आपका अच्छा स्वास्त रहता है और जल अर्पीद करतें इसमें गायतरी मंदर का जब कीजिएगा आप चाहें तो इसमें एक चुटकी अक्षत भी डाल सकते हैं जब जीवन में लगें कि कस्ट ज्यादा हो रहा है जीवन में आप चाहते हैं कि सभी ग्रह आपके अनुकूल ही फल दे सभी ग्रह को प्रसंद करने की बजाए अगर आप सिर्फ सूरी की अराधना करें तो आपका भागे उद्य होने लगता है तो अरपित करते से में छोटे से चीजों का ध्यान डखें और अगर नौकरी में परेशानी हो रही हो तो सूरी को जल जरूर अरपित करें भगवान सूरी को आप अप पर नाम करके 27 वर गायतरी मंत्र भी पढ़ सकते हैं आपकी मुस्किलें दूर हो जाएगी सूरी साक्षाद देव हैं और इसका सिर्फ बैग्यानिक आधार भी है सिर्फ ऐसे जलम अपर अरपित नहीं करते फिलाल भी डालेंगे हरहर महादेव